नमस्कार, स्वागत है सभी anganwadi बहनों का आज के इस नए वीडियो में। मैं रितेश कुमार। तो जैसा कि आपने थंबनेल में देखा कि poshan tracker ऐप में poshan calculator का यूज़ कैसे करेंगे, तो आप anganwadi सेविकाओं के लिए आज की ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। जैसे कि इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि poshan tracker का जो कैलकुलेटर है उसको यूज़ कैसे करना है। तो देखिए, जैसे कि आप लोग poshan tracker ऐप में जब बच्चों का वृद्धि निगरानी करते हैं तो जब बच्चों का हाइट एंड वेट डालते हैं तो आपको पता नहीं रहता है कि वो बच्चे का स्टेटस, हेल्थ स्टेटस जो है वो कैसा दिखाएगा। यानी कि अगर मान लीजिए किसी बच्चे का हम हाइट और वेट डालते हैं तो उसके बाद हमें जो poshan tracker ऐप में रिजल्ट मिलता है उससे हमें पता लग सक पता चलता है कि बच्चों का हाइट कैसा है। तो हम लोग उससे पहले ही जान सकते हैं कि जो बच्चों का हाइट वेट है उसको हम लोग poshan calculator में कैलकुलेट करके देख सकते हैं कि जो बच्चों का हाइट एंड वेट है वो किस प्रकार से poshan tracker एप्लीकेशन में शो करने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। और उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप सभी को आज की ये वीडियो पसंद आए तो आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए, उसके लिए आपको क्या करना है, ये जो क्रोम ब्राउज़र का आप लोग ऑप्शन देख रहे हैं, इस क्रोम ब्राउज़र में आपको poshan calculator की जानकारी मिलने वाली है। जैसे कि क्रोम ब्राउज़र को हम लोग ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद यहाँ पे सबसे पहले आपको poshan tracker लिख के सर्च कर लेना होगा। जैसे ही आप लोग poshan tracker ऐप लिख के सर्च करेंगे तो आपके सामने poshan tracker ऐप का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो ओपन होकर चला आएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे poshan tracker जो लिखा गया है उस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया पेज ओपन होकर आ जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा गया है poshan calculator. तो poshan calculator को हम लोग टच करेंगे। poshan calculator जैसे ही टच करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज ओपन होकर आ जाएगा कि poshan tracker calculator को यूज़ कैसे करना है। जैसे कि सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे सिलेक्ट जेंडर यानी बच्चा मेल है या फीमेल है उसको सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे उस बच्चे का डेट ऑफ बर्थ डालना है। फिर यहाँ पे बच्चे का हाइट डालना है वो भी सेंटीमीटर में। फिर यहाँ पे उस बच्चे का वेट डालना है केजी में यानी किलोग्राम में। फिर यहाँ पे लास्ट में क्लिक ऑन शो रिजल्ट, तो उसके बाद आपको यहाँ पे रिजल्ट दिखाएगा कि वो बच्चा किस कैटेगरी में है। जैसे कि आप यहाँ पे देखेंगे कि लड़कों के लिए दिया गया है यहाँ पे और यहाँ पे लड़कियों के लिए दिया गया है। तो आप यहाँ पे दोनों में से किसी एक को सिलेक्ट करेंगे कि किसका हमें चेक करना है कि उस बच्चे का हाइट और वेट कैसा आ रहा है। चलिए हम एक लड़के का जो है कि एक बच्चे का डेट ऑफ बर्थ सेंटीमीटर और केजी डाल के देखेंगे कि उसका हेल्थ स्टेटस कैसा दिखा रहा है। जैसे कि सबसे पहले हमको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ भरना होगा। इस पर आप क्लिक करेंगे एरो वाले पे तो यहाँ पे एक कैलेंडर खुल जाएगा। उसके बाद यहाँ से आप बैक जाके उस बच्चे का डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर सकते हैं। चलिए मान लीजिए कि हमने इस बच्चे का जो डेट ऑफ बर्थ है वो इसी महीने का रख रहे हैं, जैसे कि जनवरी एक जनवरी 2022, यहाँ पे इसको सेट पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे उस बच्चे का यहाँ पे अब आपको सेंटीमीटर में उसका हाइट डालना है।
तो मान लीजिए ये बच्चा अभी एक महीने से कम है तो इसका हाइट हम लोग ले लेते हैं 45 सेंटीमीटर और इस बच्चे का यहाँ पे वेट लेंगे जैसे कि 2.4 केजी। तो अब इसको हम लोग चेक करेंगे कि ये जो बच्चा है उसका जो हेल्थ स्टेटस है वो कैसा दिखा रहा है। ये काम आप लोग poshan tracker एप्लीकेशन में वृद्धि निगरानी करने से पहले चेक कर सकती हैं कि उस बच्चे का हेल्थ स्टेटस कैसा दिखाने वाला है। तो सभी डिटेल्स भरने के बाद आपको यहाँ पे शो रिजल्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि इस बच्चे का हमने जब हाइट और वेट डाला और उसका उम्र डाला तो यहाँ पे उसका यहाँ पे रिजल्ट क्या दिखा रहा है, स्टंटिंग यानी कि ये मध्यम स्टंटेड है, अंडर वेट यानी कि ये मध्यम कम वजन है, और यहाँ पे वेस्टिंग, वेस्टिंग यानी कि जो जो दुबलापन है वो इसका नॉर्मल है। तो इस प्रकार से आप लोग इस poshan calculator के माध्यम से पता कर सकते हैं किसी भी बच्चे का हाइट एंड वेट डाल के और उसका जन्म तिथि डाल के कि वो बच्चा, उस बच्चे का हेल्थ स्टेटस कैसा दिखाने वाला है। जैसे कि यहाँ पे आप लोग नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद यहाँ पे डब्ल्यू एच ओ स्टैंडर्ड्स के मुताबिक जो बच्चों का उम्र के अनुसार जो हाइट होता है, जैसे कि जीरो से छः वर्ष के जो बच्चे हैं उनमें तीन कैटेगरी दिखाई देता है। जैसे कि स्टंटिंग का ये कैटेगरी है, सेवेयरली स्टंटेड, मॉडरेट स्टंटेड और नॉर्मल। इसी प्रकार से आप यहाँ पे अंडर वेट वाले में जाएंगे कि अंडर वेट में भी वेट फॉर एज, उम्र के अनुसार जो बच्चों का वजन होता है वो जीरो से छः वर्ष में क्या शो करता है, जैसे कि सेवियरली अंडरवेट, मॉडरेटली अंडरवेट और नॉर्मल। इस प्रकार के ऑप्शन आपको poshan tracker ऐप में देखने को ज़रूर मिलते होंगे। और जैसे कि वेस्टिंग का जो चार्ट है, वेट फॉर हाइट, हाइट और वेट जो आ, डालते हैं तो उसमें बच्चे का जो स्टेटस दिखाता होगा सैम, मैम, नॉर्मल, ओवरवेट और ओबीज, यानी कि गंभीर अति कुपोषित, मध्यम अति कुपोषित, नॉर्मल, ओवरवेट यानी कि अधिक वजन, ओबीज यानी कि मोटापा। तो इस प्रकार से poshan tracker ऐप में आपको ये सारी कैटेगरी देखने को मिल रही होंगी। तो आपको यहाँ पे एक बार बच्चे का जो हाइट वेट है उसको डाल के ज़रूर चेक कर लेना चाहिए, जिससे कि हमें पता चल सके कि जो बच्चों का हेल्थ स्टेटस है वो किस प्रकार से दिखाने वाला है। तो उम्मीद करता हूँ कि आज की इस वीडियो से आपको अच्छी जानकारी मिली होगी कि कैसे हमको हाइट वेट डालने हैं जिससे कि उस बच्चे का हेल्थ स्टेटस पता लगाया जा सके। तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड इस वीडियो को सभी anganwadi बहनों के साथ शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।